दोस्तों नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है मेरे YouTube channel farming knowledge पर। आशा करते हैं बेहतर होंगे, मछलियाँ भी अच्छी तरह से ग्रो कर रही होंगी दोस्तों। तो दोस्तों आज हम आपके लिए एक बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक लेकर के आए हैं। यह टॉपिक है जाड़े के दिनों में आप अपने मछलियों का किस तरह से देखभाल करें और किस तरह से आप देखभाल करें दोस्तों कि आपकी मछलियाँ बीमार नहीं हो। जाड़े के दिनों में दोस्तों अनेकों बीमारी मछलियों को ग्रस्त कर देती है। दूसरा, जब धूप नहीं निकलता है तो आपके तालाब में ऑक्सीजन की भी कमी हो जाती है दोस्तों। तो इसी सब विषय के बारे में हम आज इस वीडियो में आपको जानकारी देने का प्रयास करेंगे। यह बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो होने वाला है दोस्तों, वीडियो पूरा देखेंगे। ऐसे हम जैसा सोचते हैं कि आप लोगों को उस तरह का वीडियो ज़्यादा पसंद आता है जिसमें कोई यूट्यूबर बताता है कि आपकी मछलियाँ छः महीने के अंदर तीन किलो ढाई किलो कैसे हो जाएंगी दोस्तों। लेकिन सारी बात हैं जो भी यूट्यूबर बताता है, हम भी बताते हैं अपने वीडियो में। लेकिन आज जो हम वीडियो आपको दे रहे हैं, चाहे और भी जानकारी युक्त जो भी वीडियो होता है, ऐसा नहीं है कि सिर्फ आप अपने मछलियों को फीड सही ढंग से खिलाएंगे तो छः महीने में ढाई किलो मछलियाँ हो जाएगी। उसके लिए बहुत सारी प्रक्रिया से गुजरना पड़ता है आप लोगों को दोस्तों। सारी बातों पर ध्यान रखना पड़ता है। ठंडी के दिनों में किस तरह हम ध्यान रखें, बरसात के दिनों में किस तरह से ध्यान रखें। सबसे ज़्यादा ठंडी के दिनों में या बरसात के दिनों में जब सूरज कम निकलता है, बरसात के दिनों में आकाश में बादल छाया रहता है तो सूरज नहीं निकल पाता है। ठंडी के दिनों में कोहरा छा जाता है, सूरज नहीं निकल पाता है। इन दिनों में बहुत सारी प्रॉब्लम आती है आपकी मछलियों को दोस्तों। खास करके तालाब में ऑक्सीजन की कमी हो जाती है। इसी पर हम दोस्तों चर्चा करने का प्रयास करते हैं, जो भी मुझे जानकारी है देने का प्रयास करते हैं। इसलिए इस तरह के वीडियो को भी आप लोग देखा कीजिए, तब जा कर के आपको संपूर्ण जानकारी मिलेगा दोस्तों। machalipalan एक बहुत बृहद चीज़ है, बहुत बड़ा संसार है, समझ जाइए। बहुत जानकारी आपको इकट्ठा करना पड़ता है सफल मछली पालक बनने के लिए दोस्तों। तो जब सारी जानकारी आपको होगा तब जा कर के उस तरह से आप काम करेंगे, तब जाके आपकी मछलियाँ अच्छी तरह से ग्रो कर पाएंगी दोस्तों। तो चलिए वीडियो को हम आरंभ करते हैं दोस्तों। दोस्तों ठंडी के मौसम में आपको सावधान रहना पड़ेगा, बहुत सावधान रहना पड़ेगा दोस्तों। जरा सी लापरवाही आपको बहुत बड़ी नुकसान पहुंचा सकता है, आपको लाखों गंवाने पड़ सकते हैं भाइयों। दोस्तों हम बात करने जा रहे हैं ठंडी के दिनों में कड़ाके की ठंड मछलियों के लिए बेहद खतरनाक है। सर्द मौसम का मछलियों पर प्रभाव और उसका रोकथाम बहुत ही आवश्यक है दोस्तों। ठंड के दिनों में धूप न निकलने के कारण आपके तालाब में ऑक्सीजन की कमी हो जाती है, क्योंकि आपके तालाब में घुलित ऑक्सीजन निर्माण होने में सूरज की रोशनी का बहुत योगदान होता है दोस्तों। दोस्तों, आप जानते हैं कि आपकी मछलियाँ पानी के अंदर घुले हुए ऑक्सीजन को ही अपना गलफरे के माध्यम से सांस लेती है और जब सूरज की रोशनी आपके तालाब में नहीं पहुँच पाती तो ऑक्सीजन कैसे बन पाएगा और मछलियाँ सांस कैसे ले पाएंगी। दूसरा, अधिक ठंड और ऑक्सीजन की कमी के कारण मछलियों में विभिन्न प्रकार के रोग फैलने लगता है। अतः मत्स्य पालकों को जागरूक होने के ज़रूरत है दोस्तों। दोस्तों, अधिक ठंड के कारण मछलियों में अल्सरेटिव सिंड्रोम वायरस रोग फैलने लगता है, जिसके फलस्वरूप मछलियों के शरीर पर लाल चकत्ते पड़ना चालू हो जाते हैं, पंख भी सड़ने लगते हैं दोस्तों। इसके कारण मछलियाँ मर भी सकती है। एक बार में सारी की सारी मछलियाँ मर सकती हैं दोस्तों, और उनका बढ़वार भी ठप हो जाती हैं। जब आपकी मछलियाँ बीमार हो जाएंगी, लाल चकत्ते पड़ जाएंगे, पूंछ सड़ने लगेंगे, तो ग्रोथ कैसे होगा मछलियों का। इस सारी चीज़ों का उपचार दोस्तों हम बताने का प्रयास करते हैं इस वीडियो के माध्यम से आपको दोस्तों। इसका एक उपचार हम आपको बताते हैं कि चूना, जो चूना है यह बहुत ज़रूरी चीज़ है दोस्तों। आपको अपने तालाब में, एक एकड़ के तालाब के बारे में हम बताने जा रहे हैं दोस्तों, ठंडी के दिनों में 100 केजी चूने का प्रयोग करना चाहिए। 100 केजी चूने का आपको प्रयोग करना चाहिए प्रत्येक माह, जैसे दिसंबर जनवरी दो माह आपको अपने तालाब में 100 केजी एक एकड़ के तालाब में चूने घोल करके आपको छिड़काव कराना पड़ेगा, तब जा कर के मछलियों में बीमारी होने का चांस बहुत कम जाएगा दोस्तों। और अगर आपको पता चलता है कि आपके तालाब में अधिक ऑक्सीजन की कमी हो गई है, तो उसके लिए दोस्तों हम बताते हैं आपको दो तरह की दवा है जो आपको अपने तालाब में डालना चाहिए। नंबर एक में आता है दोस्तों ऑक्सीटैब करके एक दवा आती है, दूसरा ऑक्सीरीच। ये दो तरह की तालाब दवा है दोस्तों जो आपको अपने तालाब में डालना चाहिए। और क्या उपाय करना चाहिए दोस्तों, जो भी रोगग्रस्त मछलियां हैं, सपोज कीजिए, मान लीजिए कि आपकी मछलियों, कुछ मछलियों में बीमारी पकड़ लिया है, लाल चकत्ते वाली बीमारी, तो जितने भी मछलियों में बीमारी पकड़ा है उसको अपने तालाब से बाहर निकाल दें दोस्तों। और एक और दवा हम आपको बताने जा रहे हैं जिसके बारे में सारे मछली पालक बंधुओं को पता होता है, लेकिन वो प्रयोग करते नहीं हैं। जैसे इसका हम लाल दवा के बारे में आपको बताने जा रहे हैं जो पोटेशियम परमैंगनेट के नाम से भी जाना जाता है। अगर आपको पता नहीं है तो लाल दवा आप दुकान में मांगेंगे तो दे देगा, या पोटेशियम परमैंगनेट मांगेंगे तो दे देगा। इसको क्या करना है दोस्तों कि इस इसका एक एकड़ के आपका अगर तालाब है तो एक के जी पोटेशियम परमैंगनेट, अगर आपकी मछलियाँ बीमार नहीं भी हैं, अगर उसमें बीमारी नहीं भी लगा है, तो जिस तरह से आपको चूने का प्रयोग करना है दोस्तों, उसी तरह से आप पोटेशियम परमैंगनेट एक एकड़ के तालाब में एक के जी का प्रयोग कर दें। एक के जी दिसंबर माह में दोस्तों और एक के जी जनवरी माह में, बस दो महीने आप कर लेंगे। फरवरी के बाद दोस्तों थोड़ा सा धूप निकलने लगता है तो प्रॉब्लम अपने आप खुद ब खुद समाप्त हो जाता है दोस्तों। आशा करते हैं दोस्तों यह छोटी सी जानकारी, महत्वपूर्ण जानकारी आपको लाभ पहुंचाएगा। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिएगा, जो भी सवाल पूछना होगा पूछिएगा दोस्तों। और चैनल पर अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा बंधुओं। धन्यवाद।